हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि सेंट्स, डीओ स्प्रेज या लोशन क्रीम्स और तेलों में डाली जाने वाली खुशबू हमारी स्किन और बॉडी को किस तरह से हानि पहुंचा सकती है। ज़्यादा से ज़्यादा खुशबुओं की रेसिपी यानी कि ये किन पदार्थों से बनाए गए हैं, ये ट्रेड सीक्रेट लॉ के अंतर्गत आता है। यानी मैन्युफैक्चरर को ये लिखना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि उसने ये खुशबू में क्या-क्या चीज़ें डालकर इसे बनाया है। सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा खुशबुओं में डाले जाने वाले पदार्थ पेट्रोकेमिकल्स होते हैं। इसके अलावा अल्कोहल्स, ईथर्स, फॉर्मेल्डिहाइड, स्पाइसेस या मसाले, फल, फूल, खुशबूदार जड़ें, रेजिन्स जैसे गोंद और जानवरों की ग्रंथियों से निकाले गए पदार्थ, ये सब चीज़ें तरह-तरह की खुशबू बनाने के काम में लाई जाती हैं। इनमें से कई पदार्थ हम इंसानों के लिए हानिकारक या जहरीले भी हो सकते हैं और क्योंकि इनमें पेट्रोकेमिकल्स और अल्कोहल आदि मिलाए जाते हैं, इसलिए इन बॉटल्स पर हमेशा लिखा होता है कि बच्चों की पहुंच से दूर रखें, इसे आंतरिक रूप से ना लें और आग के पास भी ना ले जाएं। कई बार परफ्यूम में जो नेचुरल प्लांट एक्सट्रैक्ट डाले जाते हैं उनमें से भी लोगों को एलर्जी हो जाती है, जबकि उसमें गए डाले गए केमिकल्स से कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन जब आप अपने डियो को ऐसे पकड़कर अपने आप पर स्प्रे करते हो तो आप ना सिर्फ इन केमिकल्स को अपने कपड़े और स्किन पर डालते हो, बल्कि सांस के साथ सारे केमिकल्स आपके शरीर के अंदर चले जाते हैं। ऐसे केमिकल्स जो सिगरेट के धुएं से भी ज़्यादा हार्मफुल और ख़तरनाक हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ये पता ही नहीं कि आपके स्प्रे में कौन-कौन से डेंजरस केमिकल्स हैं जो सांस के साथ आपके शरीर के अंदर जा रहे हैं। इनमें से कई केमिकल्स से लोगों को asthma, allergy, kidney damage, cancer, मानसिक तनाव और पैदा हुए बच्चों को बर्थ डिफेक्ट्स भी हो सकते हैं। ये ही नहीं, ये केमिकल आपकी स्किन को Sunlight से भी सेंसिटिव कर देते हैं। जो लोग कई साल खुशबू वाले तेल, मॉइस्चराइजर्स, क्रीम्स आदि लगाते हैं, उन लोगों की स्किन का कलर धीरे-धीरे काला पड़ जाता है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि सबसे एक्सपेंसिव यानी हाई एंड क्रीम्स, लोशंस आदि जिनकी कीमत हज़ारों रुपए में जाती है, उनमें बहुत कम या कोई खुशबू नहीं होती है। लेकिन कई क्रीम्स जिनकी कीमत शायद सौ रुपये भी नहीं है, उनमें खुशबू पूरी तरह से भरी होती है। यदि आप अपनी स्किन पर एक ही जगह पर सेंट, डीओ स्प्रे बार-बार लगाएंगे तो कुछ दिनों में वहाँ की स्किन काली पड़ जाएगी। कई लोगों ने ये भी नोटिस किया होगा जो बार-बार अपने अंडर आर्म्स को स्प्रे करते हैं कि उनकी अंडर आर्म्स काली पड़ गई। लेकिन सेंट या खुशबू तो सबको अच्छी लगती है और सब उसे लगाना भी चाहते हैं, इसलिए सबसे पहले अच्छी इंडियन या मल्टीनेशनल कंपनी का प्रोडक्ट खरीदें, उस पर लिखे इंस्ट्रक्शंस या हिदायतें पढ़कर खरीदें और जब भी स्किन पर डायरेक्ट सेंट या परफ्यूम लगाना हो उस जगह पहले मॉइस्चराइज़र या वैसलीन लगाएं, फिर उस जगह पर सेंट लगाएं। डीओ स्प्रे को दूर से स्प्रे ना करें, डायरेक्ट स्किन पर भी स्प्रे ना करें, सिर्फ कपड़ों पर स्प्रे करें। बहुत खुशबू वाले तेल, लोशन, क्रीम्स स्किन पर ना लगाएं तो अच्छा है। हो सकता है कि इसको लगाने से आपकी स्किन सूख रही है, काली पड़ रही है और उस पर तरह-तरह की एलर्जीज भी हो रही हैं। यही कारण है कि मैं हमेशा सिर, फेस और बॉडी पे लगाने के लिए प्योर कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल, ऑलिव ऑयल या जैतून का तेल, सनफ्लावर ऑयल और तिल के तेल आदि को रेकमेंड करती रहती हूँ। इनमें बेशक कोई खुशबू ना हो, लेकिन ये आपका फ़ायदा ही करेंगे और अधिकतर कोई नुकसान नहीं करेंगे। दोस्तों, आशा है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है। आपके कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना। Thank you.